नमस्कार मैं डॉक्टर स्टीश शर्मा डी एचमेस हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज की भाग दोड़ भरी व्यस्त जिंदगी और कुछ खाने पीने का तरीका जिसकी वज़ा से कहीं ना कहीं कोई ना कोई बिमारी खड़ी हो जाती है और आज हम बात करेंगे एक ऐसे रोग की जिसके बारे में अधिकतर पेशन्ट बात करने में जिजबते हैं जबकि पूरी तरह बात करने के बाद ही बिमारी का पता जलता है और उसका प्रॉपर इलाज हो सकता है तो जिस तरीके से बाकी की बिमारीया होती है उस्की तरीके से गुपत रोग जिने हम सेक्स प्रॉब्लम भी कह सकते हैं सेक्स प्रॉब्लम कई तरह के वह सकते हैं जैसे erection का कम्य, erectile dysfunction यैनि तनाउं में कम्य आ जाना Early discharge यानि शिक्रबतन की शिकायत वीर्य में पतला पना जाना Sperm count यानि शुक्राणों की कम्य हो जाना या stamina कमजोर हो जाना इच्छाओं में कम्य हा जाना तो कई तरह के गुप्त रोग हो सकते हैं में लिए बहुत ज़्यादा टेंशन में रहने के कारण मानसिक तनाव की वज़ा से गुप्त रोगों की शकायत हो जाती है भागदोर भरिव्यस्ट जंदगी की वज़ा से समय पर ना सोना यानि प्रपर नीन ना लेना जिसकी वज़ा से सेक्स प्रॉब्लम हो सकती है या समय पर ना खाना और बहुत ज़्यादा फास्ट फूड तली फली चीज़ें बाहर का खाना खाते रहने की वज़ा से भी सेक्स प्रॉब्लम्स हो जाती है या एकसस में नशा करना जिसकी वजया से sex problem हो सकती हैं या बहुत ज्यादा मात्रा में हस्त मैठ雲 करने के कारण भी sex problem हो जाती है, क्यूंकि अधिकतर nervous system weak ہोने के कारण यानि नसो में कमजोरी आ जाने के कि वजay से sex problem हो जाती है या mind concentrate ना रहने के कारण क्योंकि mind जब sex का proper order करता है तभी erection आएगा और जब mind का controlling power बढ़ता है जैसे जैसे तभी early discharge का problem control में आपाएगा तो वैसे तो अगर हम अपने खान पान में सुधार करें जैसे अच्छा खाना गरेलू खाना और साथ में कुछ dry fruits लिये जा सकते हैं जैसे बादाम अक्रोट किश्मिश वगरा या मखाना इनको खाने से भी sex problem से निजात पाया जा सकता है प्रपर समय पर सोना और समय पर जागना सुबह का morning वाग करना जिससे sex problem से निजात पाया जा सकता है या फिर mind को fresh रखना जिसमें नीन पूरी लें अच्छा खाएं पीएं क्योंकि चिंता से कोई भी समश्या हल नहीं होती तो इतना करने से ही लगबग sex की problem से चुटकारा पाया जा सकता है मेंली अच्छा खान पान परहिज करकर और साथ में हमारे बरताए हुए तरीकों को इस्तिमाल करकर आप sex problem को दूर कर सकते हैं फिर भी अगर किसी को ऐसा लगे कि problem बहुत जादा है समश्या बहुत आ रही है sex करने की इच्छा ही नहीं है या sex की problem बार बार create हो रही है तो मैं आज आपको एक दवा बता रहा हूँ दवा का नाम है Briefa X plus BC 27 यह homeopathic दवा है और जैसा कि आप जानते हैं homeopathic दवा का कोई side effect नहीं होता तो जैसा मैंने पहले कहा कि अपने खानपान में सुधार करके और tension free रह कर और अपने तौर तरीकों को बदल कर नशादी छोड़ कर sex की problem से रहा पा सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरू कि जबेए उस उसराए